Hello friends, Indian food recipes channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे सिंपल Masala Maggi, जो बड़ों को तो पसंद आती ही है, साथ ही साथ बच्चे भी इसे आराम से एंजॉय करेंगे क्योंकि ये ज़्यादा तीखी नहीं है और दिखने में भी बहुत कलरफुल है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने Maggi को यूज़ किया है, अगर आप कोई और नूडल्स यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम नूडल्स को बॉईल कर लेंगे। तो इसके लिए एक बर्तन में हम चार से पाँच ग्लास पानी ले लेंगे। पानी को अच्छे से बॉईल होने दें। फिर हम इसमें डालेंगे Maggi के दो नूडल्स। तो यहाँ पे मैंने एक नूडल केक को ऐसे तोड़ के डाला और दूसरे नूडल को डाला। फिर हम इसे ढक कर करीब दो मिनट तक बॉईल कर लेंगे। हमें ज़्यादा भी पकाना नहीं है, बस सेवेंटी टू एटी परसेंट ही नूडल्स को पका लेना है। तो आप देख सकते हैं कि ये नूडल्स ऑलमोस्ट पक चुके हैं, पूरी तरह से नहीं लेकिन ऑलमोस्ट। तो अब हम इसे स्ट्रेन कर लेते हैं। स्ट्रेन करने के बाद इन नूडल्स को थोड़ा ऐसे फैला के रखते हैं हम, ताकि ठंडे हो जाए और कुकिंग प्रोसेस स्टॉप हो जाए। इसके बाद एक कढ़ाई में हम दो से तीन स्पून तेल ले लेंगे। तेल के अच्छे से गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे एक टीस्पून जीरा। जीरे को अच्छे से तड़कने दें। फिर हम इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च कटी हुई, इन्हें भी अच्छे से पका ले तेल में। फिर हम इसमें डालेंगे एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ। प्याज को भी अच्छे से मिला ले जब तक कि थोड़ा सा ये सॉफ्ट ना हो जाए। करीब डेढ़ से दो मिनट बाद हम इसमें टमाटर भी डालेंगे। टमाटर को भी तब तक पकाना है जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। फिर हम इसमें डालेंगे आधी टीस्पून हल्दी पाउडर और चुटकी भर लाल मिर्च पाउडर, ये ऑप्शनल है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दोनों टेस्ट मेकर Maggi के साथ जो आते हैं वो। तो यहाँ पे मैंने Maggi टेस्ट मेकर डाल दिया और थोड़ा सा नमक। इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। फिर हम इसमें थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ धनिया पत्ता भी डालेंगे, थोड़ा मिला लें। साथ ही साथ इसमें हम दो से तीन स्पून ही पानी डालेंगे ताकि मसाला नीचे चिपके नहीं। और अब हम इसमें डालेंगे हमारी पकी हुई नूडल्स। अब क्योंकि हमने नूडल्स को पहले ही सेवेंटी टू एटी परसेंट पका लिया था, तो अब हम इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे। इसे ऐसे ही स्टर फ्राई कर लेंगे ड्राई। फिर हम इसमें डालेंगे कटा हुआ धनिया पत्ता, अच्छे से मिला लें और तैयार है हमारी मज़ेदार Masala Maggi. इसे गर्मा गर्म सर्व कर लें। वैसे तो Maggi के पैकेट के ऊपर लिखा होता है टू मिनट नूडल्स, लेकिन कभी किसी की बनी है दो मिनट में Maggi? बिल्कुल नहीं। तो क्यों ना इसमें और थोड़ा सा टाइम ऐड करके थोड़ी सी मेहनत लगा के ये मसालेदार Maggi बनाई जाए। इसी को तो कहते हैं मेहनत रंग लाना, है ना। तो गाइज़, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Till then enjoy your Maggi.